हेलो, इसके पहले आपने क्वेश्चन नंबर वन देखा बैंक रिकंसिलिएशन का। क्वेश्चन नंबर वन में जो दोनों पीरियड थे वो सेम थे, cash book as well as passbook दोनों अक्टूबर महीने का था। ये जो सेकंड वीडियो हम कर रहे हैं सेकंड क्वेश्चन का, उसमें दोनों पीरियड अलग-अलग हैं। कैश बुक जनवरी का है, पासबुक फरवरी का है। तो देखते हैं ये सम को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। Question number two of bank reconciliation. Sorry, period मैंने गलत बता दिया, कैश बुक मार्च का है और पासबुक अप्रैल का है, डजेंट मैटर, दोनों डिफरेंट मंथ का है, इतना क्लियर है। तो पहले एक एग्जांपल से समझते हैं। Again I will take you back to the last question. हाँ, for a minute let me take you back to the last question. तो अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जो अपर्णा का चेक था, ओमकार का चेक था, वो हमने डिपॉजिट किया कभी? हमने डिपॉजिट किया अक्टूबर में। तो बैंक में आइडियली तो अक्टूबर में आ जाना चाहिए था, पर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तो आया ही नहीं है। तो कभी आएगा भाई? नवंबर में आएगा ना। तो नवंबर, अक्टूबर का कैश बुक अगर दिया है और नवंबर का पासबुक अगर दिया है, सेम मंथ का नहीं दिया है, कैश बुक अक्टूबर का, पासबुक नवंबर का, तो ये जो दो चेक हैं ओमकार और अपर्णा के, वो नवंबर में होंगे। किसमें? पासबुक में। कैश बुक में अक्टूबर में, पासबुक में नवंबर में। तो मतलब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को वो रिकंसिलिएशन का एक पॉइंट था, क्योंकि कैश बुक में अक्टूबर में हुआ, पासबुक में नवंबर में होगा। सेम चीजें एग्जाम्पल पेमेंट्स के लिए भी ले सकते हैं, तेजस, बैंक चार्जेस, एडवर्टाइजमेंट, ये सब चेक हमने इश्यू किए थे अक्टूबर में। अक्टूबर तक तो पासबुक में आया नहीं था, तो कब आएगा? नवंबर में आएगा। तो अगर इसको अभी कंप्लीट करें, अगर कॉन्वर्जेशन को एक लाइन में अगर बोलना है, तो अगर कैश बुक और पासबुक दोनों सेम पीरियड का अगर दिया है तो अनकॉमन आइटम रिकंसिलिएशन में आती है। एंड अगर कैश बुक और पासबुक दोनों अलग-अलग पीरियड के ना, अलग-अलग मतलब कंसेक्यूटिव मंथ के होने चाहिए, एक अक्टूबर का होगा और एक मार्च का होगा तो नहीं चलता है, दोनों कंसेक्यूटिव मंथ के होने चाहिए। तो अगर जैसे यहां पे है मार्च है और अप्रैल है, तो जो कॉमन आइटम्स हैं वही रिकंसिलिएशन में आएगी। ठीक है, ये सम सॉल्व करने की शुरुआत करते हैं। <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर टू में कैश बुक हमें दिया है मार्च महीने का और पासबुक हमें दिया है अप्रैल महीने का। फर्स्ट मार्च का ये बैलेंस है, थर्टी फर्स्ट मार्च का ये बैलेंस है और फर्स्ट अप्रैल का ये बैलेंस है।
30 अप्रैल का ये बैलेंस है। तो एक्चुअली हमें चार चार बैलेंसेस दिए हैं, चार चार बैलेंसेस। अब कौन से दो को रिकंसाइल करना है? जो दोनों सेम डेट को है बेटा। फर्स्ट मार्च को तो 30 अप्रैल से रिकंसाइल नहीं कर सकते ना, वो तो अलग ही होने वाला है। तो मेरे हिसाब से और तेरे हिसाब से सेम डेट का रिकंसिलिएशन हो सकता है, मतलब हमें इन दोनों को रिकंसाइल करना है। थर्टी फर्स्ट मार्च मेरा और तेरा फर्स्ट अप्रैल। अब तेरा फर्स्ट अप्रैल मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च ही होता है। थर्टी फर्स्ट मार्च की शाम का जो बैलेंस है वही बैलेंस फर्स्ट अप्रैल की सुबह होता है, है कि नहीं? तो हमें रिकंसाइल कौन से दो बैलेंस करना है? सिक्सटी फोर टू हंड्रेड को एटी सिक्स फोर हंड्रेड से हमें रिकंसाइल करना है। इससे हमें कोई लेना देना ही नहीं है, कंफ्यूजन मत क्रिएट करना अपने लिए, ठीक है? तो ये दो को हमें रिकंसाइल करना है। दूसरी बात, आ, कैश बुक जो है वो मार्च महीने का है, पासबुक जो है वो अप्रैल महीने का है। तो हमने रूल आपको क्या बताया बेटा कि अगर दोनों अलग-अलग महीने के हैं तो कॉमन आइटम रिकंसिलिएशन में आएगा। अब जब मैं कॉमन बोल रहा हूं तो दो चीजें मैच होनी चाहिए, नाम एज वेल एज अमाउंट। कभी-कभी नाम मैच होगा, अमाउंट अलग होगा, कभी-कभी अमाउंट अलग होगा, I am sorry amount same होगा, नाम अलग होगा। तो दोनों मैच होंगे, उन्हीं चीजों को रिकंसिलिएशन में लेना है, बाकी सब हम इग्नोर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, है ना। मैं कैशबुक है, आप पासबुक बन जाइए और आप मुझे बताइए, आंसर दीजिएगा कि ये टैली हो रहा है कि नहीं। तो अविनाश 18,000 है क्या पासबुक में? तो नहीं है सर, उधर श्रवण 18,000 है, तो अविनाश नहीं है, इग्नोर करो। धनंजय 2500 नहीं है सर। मीनल सर है, मीनल है, मीनल इज देयर। रेड नहीं, हम थोड़ा येलो कलर लेते हैं, येलो। तो मीनल 18,000 इज देयर, ये है, आई एम सॉरी, मीनल 10,800 और इधर मीनल 10,800, ये है दोनों में। कैश 24,000 नहीं है। प्रसाद 14,700 है, 14,700 इधर है और 14,700 इधर है। तो ये क्वेश्चन में जो दोनों में कॉमन है ना, वो रिकंसिलिएशन में आने वाला है। जो दोनों में कॉमन है वो रिकंसिलिएशन में आने वाला है, ठीक है। रेंट 36 नहीं है। मानसी है सर, मानसी 20,100, ये दोनों। अ, Nikhil, Nikhil is not there. Drawings it is not there. Nishant yes it is there, 27,600। बस एक्चुअली दो ही, अ, आइटम्स हैं डेबिट्स के, दो आइटम्स हैं क्रेडिट से, तो टोटल चार आइटम्स रिकंसिलिएशन में आने वाली है। अ, अगेन हम कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, कैश बुक से भी स्टार्ट कर सकते हैं, पासबुक से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो as I said, my rule is that I always prefer to start with cash book. तो यहाँ पे हमने लिखा In the books of dash bankreconciliationstatement कभी बना रहे हैं? थर्टी फर्स्ट मार्च को। Balance as per cash book, it's a normal balance and the balance is 64,200। ठीक है, अब मैं मीनल और प्रसाद के ट्रांजैक्शन को चेक करता हूं। तो मीनल और प्रसाद का ट्रांजैक्शन हमने कैश बुक में रिसीप्ट ट्रीट किया है, मतलब हमने वो दो चेक जमा किए हैं, डिपॉजिट किए हैं, हाथ की सफाई। तो चेक डिपॉजिट किए तो कैश बुक ऊपर जाएगा, पासबुक इधर है। कैश बुक से पासबुक जाओगे तो क्या करोगे? लेस करोगे। कुछ भी लिखने का जरूरत नहीं है, सिर्फ हाथ ऊपर नीचे करके आंसर आ जाएगा। एग्जाम हॉल में मजा आएगा ना, ऐसे कर रहे हो आप। तो एक और बार, धनंजय और प्रसाद का चेक हमने डिपॉजिट किया था। हमने कब डिपॉजिट किया था? हमने मार्च में डिपॉजिट किया था। बैंक में कब आया? बैंक में अप्रैल में आया। इसी का मतलब है कि थर्टी फर्स्ट मार्च को वो रिकंसिलिएशन में होगा। एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च मैंने किया, उसने नहीं किया। कौन से दो अमाउंट? प्रसाद, नहीं, आई एम सॉरी, धनंजय और प्रसाद, सॉरी मीनल और प्रसाद के दो अमाउंट। ठीक है, तो ये कैश बुक ऊपर, पासबुक नीचे, कैश बुक से पासबुक लेस करोगे तो लिखेंगे checks deposited, checks deposited but not cleared. मैं नाम भूल जा रहा हूं, मिनल और प्रसाद, मीनल और प्रसाद। 14,700 मीनल का चेक है और, आ, सॉरी मीनल का चेक है 10,800 का, मीनल का चेक है 10,800 का और प्रसाद का चेक है 14,700। ठीक है, चलिए अभी मानसी और निशांत के बारे में बात करते हैं। तो मानसी और निशांत का चेक हमने इशू कर दिया था, मानसी को चेक दे दिया, निशांत को चेक दे दिया। शायद उन्होंने अपनी बैंक में डिपॉजिट ही नहीं किया, मार्च महीने में डिपॉजिट ही नहीं किया। तो थर्टी फर्स्ट मार्च तक हमारे बैंक से वो पैसे माइनस हुए ही नहीं, इसीलिए अप्रैल में माइनस हुए। तो कैश बुक हमने तो लेस कर दिया था थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले, पासबुक में आया ही नहीं, तो कैश बुक से पासबुक जाओगे, क्या करोगे? ऐड करोगे। तो cheque issued but not presented, cheques issued, cheques issued but not presented.
इसमें जो दो अमाउंट है वो है मानसी और निशांत। तो मानसी का अमाउंट कितना है? 20,100 दिख रहा है मानसी का अमाउंट, और निशांत का जो अमाउंट है, निशांत का अमाउंट है 27,600। तो इन दोनों को ऐड करूं और बाहर लिख दूं 47,700। अभी बच्चे ना वो ऊपर वाला जो वैल्यू है वो ऐड करना ही भूल जाते हैं, बहुत बार देखा ऐसा मिस्टेक होता है, so don't do that mistake. ये ऐड करेंगे then it will give me 1,11,900। इन दोनों का टोटल करूंगा 25,500 आ रहा है, एंड पुट अ ब्रैकेट बेटा, वो माइनस करना है ना तो ब्रैकेट करो। अभी 1,11,900 में से 2500 माइनस करता हूं तो 86,400 आता है, and this is balance as per passbook. काफी सिंपल सम था ना, अ, बहुत छोटा था, दो दो आइटम्स ही थे सिर्फ। तो अभी चेक तो करें ना हमारा आंसर राइट है कि नहीं। तो हमारे हिसाब से बैलेंस एज पर पासबुक कितना आया, 86,400, एंड इधर दिख तो रहा है बेटा, देखो 86,400 बैलेंस एज पर पासबुक। तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन का सोल्यूशन है। जैसे मैंने बताया बीआरएस के सारे वीडियोस के सोल्यूशन, सारे क्वेश्चंस के हम लोग वीडियो बनाने वाले हैं वन बाय वन, तो जरूर से सारे वीडियो देख के एकदम पक्का कर दीजिएगा टॉपिक। Thank you, bye bye.